Hello everyone, welcome to IFS। तो कैसे हो आप लोग सभी? आज हम डिस्कस करने वाले हैं five most important tips, right, to get hundred percent marks in CUET PG exam, right. तो 300 का Marks का होता है हमारा CUET PG का एग्ज़ाम, उसमें से हम कितना स्कोर कर सकते हैं सर, तो उसी बात के हम आंसर करने वाले हैं आज के इस सेशन में। उससे पहले मैं बता दूं, CUET PG के लिए रिकॉर्डेड कोर्स अवेलेबल है IFS की तरफ से। याद रखिएगा, ये CUET PG zoology, botany, microbiology, biochemistry और लाइफ साइंस सभी एस्पायरेंट्स के लिए है। अलग अलग रिकॉर्डेड कोर्स डेडिकेटेडली बनाए गए हैं और ध्यान रखिएगा ये गारंटेड सिलेक्शन कोर्स है। हमने आपका ध्यान रखकर, हमने एग्ज़ाम का ध्यान रखकर, ठीक है, तो उसको डिज़ाइन किया है और डेडिकेटेडली बनाया है, राइट। रिकॉर्डेड कोर्स वो आपकी, ठीक है, बहुत बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है CUET PG एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने में। और डेफिनेटली उसको पढ़ लिया आपने तो गारंटेड सिलेक्शन को सिलेक्शन की गारंटी है, ठीक है। बस सिंपल सा आपको इस वेबसाइट पर विजिट करना है और इनरोल होना है W W dot I F S online dot com पर। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट फर्स्ट है, सबसे पहले किसी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए हमें, आप चाहे कुछ भी कहे या आपको लगता है कि सर मुझे समझ में नहीं आ रहा क्या करूँ, कहाँ से स्टार्ट करूँ, तो ये पांच इंपॉर्टेंट टिप्स आपने क्वालिफाई आपने सीख ली तो आप क्वालिफाई कर जाओगे और हंड्रेड परसेंट मार्क्स लेकर आ सकते हो। आप लिटरली बोल रहा हूँ हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है master the syllabus and exam pattern, यानी कि सबसे पहले तो अपने सिलेबस को अच्छे से देखिएगा। आप CUET PG life science को टारगेट कर रहे हैं तो उसमें बारह लाइफ साइंस में आठ यूनिट है। जूलॉजी को टारगेट कर रहे हैं या फिर बॉटनी को टारगेट कर रहे हैं तो वहाँ पर फोर्टीन फोर्टीन यूनिट्स आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। या फिर आप माइक्रोबायोलॉजी को टारगेट कर रहे हैं तो वहाँ का सिलेबस देख लीजिए। ऐसे प्रॉपर सिलेबस को एनालिसिस कीजिए। पहला पॉइंट यही हमारा था कि हम सिलेबस को अच्छे से देखें, क्या क्या है सिलेबस में हमारे, क्या क्या नहीं, ठीक है। अब लाइफ साइंस के सिलेबस की बात करें तो वहाँ पर सब टॉपिक भी गिवन है कि किस यूनिट के अंदर क्या क्या आप क्या क्या पढ़ना है, राइट। अब उसमें उन सब टॉपिक्स के अंदर क्या पढ़ना है वो हमने रिकॉर्डेड कोर्स में आपको दे रखा है। बस आपको सिंपल सा, ठीक है, इस वेबसाइट पर विजिट करना है W W W dot I F S online dot com, ठीक है। और इस वेबसाइट पर विजिट करके आप हमारा प्लानर भी देख सकते हो और हमारा रिकॉर्डेड कोर्स भी ले सकते हो। अब मैं बताता हूँ सेकंड बात, सिलेबस आपने अच्छे से देख लिया। बॉटनी और जूलॉजी के सिलेबस गिवन नहीं है, गिवन नहीं है मतलब सिलेबस में यूनिट्स का नाम मेंशन है बट सब टॉपिक है ही नहीं वहाँ पर। पढ़ना कहाँ तक है ये CUET PG एनटीए वालों ने नहीं बताया है, ठीक है। तो कहाँ तक पढ़ना है, उनके अंदर कौन कौन से सब टॉपिक इंक्लूड होना चाहिए, वो कहाँ से पता चलेंगे आपको इस वेबसाइट से, क्योंकि यहाँ फाइव इंपॉर्टेंट टॉपिक्स या फाइव इंपॉर्टेंट टिप्स बताने आया हूँ मैं, तो सारी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन हमारी वेबसाइट पर है, आप वहाँ से चेक कर लीजिए। बस मैं आपको सोर्स ज़रूर बता सकता हूँ, ठीक है। सिलेबस देख लिया, सिलेबस के बाद होता है एग्जाम पैटर्न। एग्जाम किस तरीके के, तो 75 क्वेश्चन आते हैं। एग्जाम पैटर्न में आपको विद इन फाइव सेकंड बता सकता हूँ। 75 क्वेश्चन आते हैं, हर एक क्वेश्चन फोर मार्क्स का होता है, इसलिए 75 इंटू फोर करेंगे तो 300 मार्क्स का CUET PG का एग्जाम होता है, राइट। नेगेटिव मार्किंग माइनस वन, यदि एक भी क्वेश्चन, एक क्वेश्चन गलत करते हो तो माइनस वन आपको, यानी कि वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग होती है। तो चार मार्क्स में से वन फोर्थ कितना हुआ, वन मार्क, इसलिए नेगेटिव मार्किंग कितनी हुई, वन मार्क्स की। एक सौ पाँच मिनट, वन जीरो फाइव मिनट्स का एग्जाम होता है CUET PG का, ठीक है। चलिए पहला, आपने सिलेबस अच्छे से ध्यान से देख लिया, एग्जाम का पैटर्न, पहली स्टेप आपने पार कर ली। सेकंड है step, strategic study plan and focused revision, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करने वाली मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप है ये। स्ट्रेटेजिक स्टडी प्लान को मतलब क्या हुआ, अपने स्टडी प्लान को उसके अकॉर्डिंगली डिज़ाइन करें। कैसे? अब आप दो, कोई भी दो यूनिट को एक दिन में पढ़ रहे हैं तो आप उसमें से एक डिफ़िकल्ट एक ईजी को लें, इस तरीके का स्टडी प्लान करें। आप डेली टारगेट करें कि मुझे इतने घंटे, मुझे आपको तीन घंटे मिलते हैं, आपको ढाई घंटे मिलते हैं, आपको दो घंटे मिल रहे हैं, आपको जिसके अकॉर्डिंगली मिल रहा है आप उतने टाइम में अपने यूनिट्स को डिस्ट्रीब्यूट कर लें कि मुझे ये यूनिट इतने दिनों में कर देनी, क्योंकि हमारे रिकॉर्डेड कोर्स में नंबर ऑफ लेक्चर्स गिवन होते हैं, ठीक है, और लेक्चर्स गिवन है सारे के सारे, तो आप काउंट करके डिसाइड कर सकते हो कि ये यूनिट कितने दिन में आप ख़त्म कर सकते हो, राइट। तो स्ट्रेटेजिक स्टडी प्लान होना चाहिए और फोकस्ड रिवीजन कीजिएगा, ठीक है। जब आप हमने पढ़ा दिया उसके बाद रिवीजन प्रॉपर हमारी पीडीएफ नोट से ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो इसके अंदर हमारी बात आती है जैसे कि मैं मैनेज और प्रिपरेशन टाइप टाइम को कैसे मैनेज करते हैं, ये मैं अगली स्लाइड में आपको बता भी दूंगा। पहला है create a realistic study plan allocating time for each topic based on topic. ये लाइन मैंने इसलिए बार पढ़ रहा हूँ मैं, ठीक है, based on weightage and your understanding, ठीक है। इस तरीके से प्लान कीजिए। अब किस टॉपिक का कितना वेटेज है उस यूनिट से बार बार पूछा जा रहा है, उस यूनिट में भी किस टॉपिक से पूछा जा रहा है। अब उस यूनिट के अंदर कई सारे टॉपिक्स होंगे और ऐसे कुछ टॉपिक ऐसे होंगे जहाँ से कभी क्वेश्चन पूछ ही नहीं रहा तो उनको कम टाइम दें। कुछ टॉपिक ऐसे हो रहे हैं उस यूनिट में जो बार बार CUET PG के अंदर पूछे जा रहे हैं, तो उन टॉपिक्स को ज़्यादा टाइम दें। अब सर ये पता कैसे करेंगे कि कौन सा बार बार पूछा जा रहा है कौन सा ये, तो यही तो है स्टडी प्लान में, स्ट्रेटेजिक स्टडी प्लान में आपको पेपर एनालिसिस देखना पड़ेगा और पेपर एनालिसिस आपको कहाँ मिलेगा, IFAS की वेबसाइट पर मिलेगा पेपर एनालिसिस, ठीक है। तो create realistic study plan, right, पहला। और एक्टिवली स्टडी कीजिए, ठीक है। जब आपका मन लगता है तभी आप पढ़ाई कीजिए, ऐसा नहीं कि कुछ काम करते करते पढ़ाई भी करते जा रहे, दोनों वो काम भी अच्छे से नहीं होगा और पढ़ाई भी नहीं होगी। तो प्रॉपर टाइम डिसाइड कीजिए उसके अकॉर्डिंगली। तो actively study, take clear notes, क्योंकि क्लियर नोट्स आपको लेने की ज़रूरत नहीं, ये तो IFAS खुद ही आपको प्रोवाइड कर देता है। बट आपको लेना चाहते हैं, आप खुद अपने हाथों से नोट्स, कुछ कुछ लोगों की आदत होती है लिख कर पढ़ने की, तो वो प्रॉपर नोट्स बनाएं, ठीक है। और रिवाइज देम रेगुलरली, रिवाइज रिवीजन का टाइम निकाल कर दूंगा मैं आपको, डोंट वरी कैसे, ठीक है। तो डेली बेसिस पर जो हमने पढ़ा है वो पढ़ें, फिर उसको रिवाइज करें, ठीक है। Utilise tools like mind map, flash card और सॉलिडिफाई दी कॉन्सेप्ट। कहने का मतलब क्या है यहाँ पर कि माइंड मैप्स का यूज़ करें, कैसे अपने दिमाग में एक इमेज बनाए कि इसके बाद ये हुआ होगा, इसके बाद ये होगा, हम बायोलॉजी पढ़ रहे हैं, राइट। और लगता है कुछ बातें से भूलने की है तो आप फ्लैश कार्ड्स पर लिखिए या फिर आप किसी ए फोर साइज पर पेपर पर लिखिए और उसको आप जहाँ पर स्टडी टेबल है आपकी, जहाँ जिस रूम में बैठकर आप पढ़ते हैं उसकी वॉल पर उसे स्टिक करवा दें, ठीक है, क्लियर है। तो उस बेसिस पर कंसिस्टेंसी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, consistency is the key, so aim for daily और अल्टरनेट डे रिवीजन्स। याद रखनी है, कंसिस्टेंसी बनाए रखना है। आपको टाइम नहीं मिल रहा तो एवरी अल्टरनेट डे रिवीजन कीजिए जो आपने पहले पढ़ा है, राइट। या फिर डेली टाइम मिल रहा है तो डेली रिवाइज कीजिए, ठीक है। ये कंसिस्टेंसी के साथ आपको करना है। तो ये दो पॉइंट हमने बात करी। पहला है आपको सिलेबस और एग्जाम पैटर्न अच्छे से देखना है, ये स्ट्रेटजी स्टडी प्लान है, ठीक है, और रिवीजन पर फोकस करना है, ये दो पॉइंट। और थर्ड पॉइंट आपका ये आता है, ठीक है, दो पॉइंट हो चुके हैं। दूसरे पॉइंट के अंदर का ही पार्ट है स्टडी प्लान, वो भी मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। सेवन ए एम पर आप यदि उठ जाते हैं, जो लोग सेवन ए एम पर नहीं नाइन ए एम पर उठते हैं तो वो लास्ट में ट्वेल्व पी एम पर सोएँ फिर, ठीक है। दो घंटे आप यहाँ पर यूटिलाइज़ कीजिए। Seven M to nine M revise कीजिए जो एक दिन पहले आपने पढ़ा है और कुछ दिन पहले आपने पढ़ा है, ठीक है, उस दौरान जो पढ़ा हुआ है उसको रिवाइज़ कीजिए। जितनी भी यूनिट आपने अभी तक आधी कर ली है तो उस पूरी आधी यूनिट को रिवाइज़ कर लीजिए। बार बार रिवीजन करने से रिवीजन का टाइम बहुत कम होता चला जाता है, राइट। फर्स्ट टाइम ज़्यादा टाइम लगेगा किसी चीज़ को पढ़ने में, सेकंड टाइम थोड़ा सा कम लगेगा, थर्ड टाइम उससे कम लगेगा, फोर्थ टाइम और कम लगेगा। इस तरीके से रिवीजन का टाइम भी कम हो जाता है, ध्यान रखिए। तो seven M to nine A M revision, ठीक है। नाइन टू टेन एम आप ब्रेकफास्ट कीजिए, आप तैयार होइए अपने कॉलेज जाने के लिए। Ten to four P M आपका कॉलेज है तो आप ten to four P M college attend कीजिए, इतना लंबा नहीं होता बट स्टिल हो तो इतना कीजिए, ठीक है। फिर घर लौट कर आ जाइए फोर टू फोर थर्टी के बीच में, और four thirty to five P M में टी कॉफ़ी ब्रेक जो भी लेना है आपको लीजिए, ठीक है, फ्रेश हो जाइए प्रॉपर। अब ये टाइम मैंने घर आने के लिए चार से पाँच तक का रखा है। आप देखिए, आप चाय पी के पहले बाहर से आ जाते हैं तो फिर डायरेक्ट आकर फ्रेश व्रेश होकर पढ़ने बैठ जाइए। तो फाइव टू एट पी एम पर रिकॉर्डेड लेक्चर जो IFAS आपको प्रोवाइड करता है, ये तीन घंटे आपको वो देखना है। अब तीन घंटे में से आप के पास 2.5 आवर ही रहता है तो उतना ही पढ़िए, बट पढ़िए ज़रूर डेली कंसिस्टेंसी के साथ। किसी दिन पता चले आप आधे घंटे लेट हो गए, उसके कारण यार आज का तो पूरा टाइम ही वेस्ट हो गया मेरा, नहीं, 2.5 आवर स्टिल यू है तो उतना पढ़िए, जितना भी टाइम बच जाता है उतना। किसी दिन ट्रैफिक में लेट हो गए घर आते आते, इसका मतलब ये नहीं कि उस दिन का पूरा डे जो इवनिंग वाला टाइम है हम उसको वेस्ट जाने दें, नहीं, राइट। तो फिर फाइव टू एट आपने पढ़ा, एट पी एम से नाइन पी एम तक आप अपना डिनर खाइए, ठीक है। डिनर करने के बाद अब इतनी देर तक डिनर नहीं चलता, मैक्स टू मैक्स, ठीक है। आपके घर खाना भी नहीं बना होगा तब भी एट थर्टी तक डिनर हो जाता है, हाफ एन आवर लगता है। गरम गरम चपातियाँ खा रहे थे, धीरे धीरे आ रही थी, ठीक है, फिर भी एट थर्टी तक dinner. Eight thirty to nine P M अपने घर वालों के साथ बात बैठ कर कुछ बातें करनी वो कीजिए, ठीक है, बट एट टू नाइन में कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है। अब जो लोग लेट फाइव थर्टी पर पढ़ने बैठे थे वो एट थर्टी पर उठो, यहाँ पर अपना टाइम कंपनसेट करो, राइट। तो डिनर करने के बाद नाइन पी एम पर स्ट्रिक्टली आप बैठ जाओ क्वेश्चन पी एम क्वेश्चन करने के लिए, क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए नाइन टू टेन पी एम। और टेन पी एम या टेन थर्टी तक जब नींद आने लगे तब सो जाइए। सोने के बाद फिर वापस, अब इस क्वेश्चन प्रैक्टिस के अंदर हम IFAS ने जो क्वेश्चन प्रोवाइड किए वो कीजिए, पी वाई क्यू जो हमने प्रोवाइड कर रखे वो कीजिए यहाँ पर, और टॉपिक वाइज भी क्वेश्चन हमने सॉर्ट करके रखे, जो टॉपिक आप पढ़ रहे हो उस टॉपिक के प्रैक्टिस क्वेश्चन भी अवेलेबल है उनको कीजिए आप, ठीक है। जितना रिवीजन इंपॉर्टेंट है उतना ही क्वेश्चन प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर दो बार रिवीजन इसलिए आ रहा है क्योंकि एक बार आप हमारा रिकॉर्डेड लेक्चर देख रहे हो, दूसरी बार खुद पढ़ रहे हो, ठीक है, इस वजह से आ रहा है। तो ये आपका टाइम टेबल हुआ। थर्ड पॉइंट के बारे में हम बात करते हैं।
थर्ड है प्रैक्टिस मैक्स परफेक्ट। अब प्रैक्टिस मैक्स मेन परफेक्ट सुना होगा, बट हमारे तो कई सारे स्टूडेंट गर्ल स्टूडेंट भी हैं, ठीक है। तो practice makes men and women perfect, ये लाइन तो आपने हर जगह सुनी होगी। अब बात ये आती है कि प्रैक्टिस में क्या सर, तो प्रैक्टिस में आप क्या करिए कि पी वाई क्यू जो मैंने टाइम बताया है, टाइम शेड्यूल बता दिया है, solve previous year CUET PG question papers, उनको सॉल्व कीजिए। IFAS ने उनको क्या कर रखा है, टॉपिक वाइज सॉर्टेड कर दिया है, ताकि ऐसा नहीं हो कि आप सारा का सारा देखने लगे अच्छा सेल बायो के क्वेश्चन कहाँ पर कहाँ पर है, आपको ढूंढना पड़ा। नहीं, हमने आपके लिए ढूंढ कर एक साइड वहाँ पर मैंशन कर रखे हैं। And reliable mock test under timed condition, और मॉक टेस्ट भी दीजिए। जब आपकी यूनिट कंप्लीट हो जाती है सारी के सारी पढ़कर तो आप मॉक टेस्ट भी दीजिए, या फिर एक यूनिट कंप्लीट होती है तो we have unit test for you as well, right. आप यूनिट टेस्ट दे सकते हैं। हम आपको रिकॉर्डेड कोर्स के साथ टेस्ट सीरीज भी देते हैं जिसके अंदर यूनिट टेस्ट, मॉक टेस्ट दोनों ही आते हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी उसके साथ ही आते हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट देखिए, एनालाइज योर परफॉर्मेंस, क्योंकि अभी अभी आपने टेस्ट दिया है तो टेस्ट देने के बाद अपना परफॉर्मेंस को एनालाइज कीजिए। पिछली बार कितने मार्क्स आए थे, अब कितने आए, हर बार मार्क्स में बढ़ोतरी होना चाहिए। भले स्टार्टिंग के उस टाइम में बहुत कम आ रहे हैं आपके, ठीक है, बहुत कम परसेंटेज आ रहे हैं, बहुत कम मार्क्स आ रहे हैं आपके, आने दो, कोई बात नहीं, निराशा की कोई बात नहीं, बट आपको ये हर बार मानना है और अपने आप से एक प्रॉमिस करना होगा कि मैं हर बार, चाहे मैं दो परसेंट क्यों ना बढ़ाऊँ, ठीक है, चाहे मैं चार मार्क्स या आठ मार्क्स क्यों ना बढ़ाऊँ, बट मैं हर बार थोड़े थोड़े मार्क्स बढ़ाता जाऊँगा जितनी बार मैं टेस्ट दूंगा, कम तो नहीं करने दूंगा, ठीक है। बस इतना प्रॉमिस कर लिया, आप बहुत आगे जाओगे, ठीक है। अब एनालाइज योर परफॉर्मेंस, अब एनालाइज तो कर लिया, उसके बाद करना क्या है, उसमें वीक एरिया को आइडेंटिफाई करना, कहाँ गड़बड़ी हुई है, कहाँ आपने क्वेश्चन गलत कर रहे हो, इसका मतलब वो कॉन्सेप्ट कहीं ना कहीं वीक है आपका, तो उसको दोबारा पढ़ के उस चीज़ को क्लियर आउट कीजिए, ठीक है, है ना। Revisit those topic in your revision, ठीक है, तो उस टॉपिक्स को, है ना, क्या करिए आप रिवाइज करिए, ठीक है, आपके रिवीजन में इंक्लूड कीजिए जहाँ से आपको गलतियाँ हो रही है। पेपर देने के बाद, पेपर एनालिसिस करने के बाद आपको पता चला कि कोई एक ऐसा टॉपिक है जिससे बार बार गलतियाँ होती है मुझसे, उस टॉपिक को अपने रिवीजन में इंक्लूड करो और हर बार उस रिवाइज करते रहो उसका, ठीक है। थर्ड पॉइंट है मॉक टेस्ट। यूनिट टेस्ट आपने कर लिया, अब लास्ट में सारी यूनिट कंप्लीट हो गई तो mock test. Mock test help you get a comfortable with the with the exam format, वो improve your time, exam format के साथ कंफर्टेबल फील करवाएंगे, टाइम को इंप्रूव करते हैं मॉक टेस्ट, राइट, और बिल्ड एग्जाम टेम्परामेंट, हमें उस पोजीशन में लेकर आते हैं, ठीक है, मॉक टेस्ट के जैसे एग्जाम में हम फील करते हैं वैसे ही टेम्परामेंट में, तो इसी बेसिस पे, इस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप मॉक टेस्ट भी दीजिए ताकि आपको ऐसा लगे कि आप एग्जाम हॉल में बैठकर एग्जाम दे रहे हैं, तो वो प्रेशर जो एग्जाम हॉल का रहता है वो पहले से ही आप डेवलप कर लेंगे, धीरे धीरे उस प्रेशर को ओवरकम कर जाएंगे जब एग्जाम आएगी, ठीक है। इसलिए practice makes man and woman perfect यहाँ दिया है। फोर्थ स्टेटमेंट में आपको यहीं पर कहना यही चाहूँगा कि high quality study material. High quality study material का मतलब क्या है कि आप हमारे वेब रिकॉर्डेड कोर्स में एनरोल नहीं हुए हैं तो आप रिकॉर्डेड कोर्स में एनरोल हो जाइए। इसके अंदर हमने आपको डेडिकेटेडली पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड कर रखे हैं, ठीक है। पीडीएफ नोट्स इसके अंदर क्या होगा कि आपको प्रॉपर वे में लेक्चर वन के पीडीएफ, लेक्चर टू के, लेक्चर थ्री के, लेक्चर फोर के, जो उसको फटाफट रिवाइज करने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी आपको। और कितना कंटेंट पढ़ना है कितना नहीं पढ़ना, ये सब ढूंढने और इन सब की प्रॉब्लम ही नहीं है। आप रिकॉर्डेड कोर्स में इनरोल होंगे, ठीक है, और आपको ये सब मिल जाएगा, ठीक है। तो उतनी मेहनत आपको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ आपको मेहनत करनी है तो सिर्फ पढ़ना है उसको, ठीक है, और ज़्यादा मेहनत नहीं है। कंटेंट कहाँ से ढूंढे ये सब प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, क्योंकि IFAS आपको प्रोवाइड कर रहा है इस वेबसाइट पर इनरोल करने से। अगला आता है फोकस, कंसिस्टेंसी, वेलबींग, ये होना ज़रूरी है। फोकस होना ज़रूरी है, कंसिस्टेंसी होना ज़रूरी है। कंसिस्टेंसी का मतलब है first focus, you have to be focused, right. आपको किसी को काम को करना है तो उसके लिए फोकस करना ज़रूरी होगा। अब आप सेकंड पॉइंट आता है कंसिस्टेंसी का मतलब क्या हुआ, मतलब डेली बेसिस पर आप पढ़ाई करते रहिए, आप अपने पढ़ाई को मत छोड़िए। यदि किसी ने सोचा कि सर मैं तो चार पाँच दिनों के लिए घर जा रहा हूँ या ये हो रहा है वो हो रहा है, ठीक है, एक दिन तो पढ़ाई बंद रहेगी, नहीं, थोड़ा पढ़ो उस दिन, निकलना है जल्दी, थोड़ा ही पढ़ के निकलो, बट कंसिस्टेंसी बनाए रखो क्योंकि ये ज़रूरी है। और कंसिस्टेंसी जो बना कर रखता है उसके लिए बहुत सही होगा, ठीक है, उसके लिए एग्ज़ाम क्वालिफाई करना बहुत आसान हो जाता है, ठीक है। तो फोकस, कंसिस्टेंसी, वेलबींग। अब खुद का ध्यान भी रखिए, वेलबींग का मतलब, ठीक है, खुद का ध्यान कैसे, while studying hard is essential, taking care of yourself and is equally important. खुद का ख्याल रखना हार्ड वर्क के साथ साथ ये बहुत ज़रूरी है। अब आप बीमार पड़ गए और आपने बहुत ज़्यादा पढ़ाई की थी तो बीमारी में जो दिन चले गए वो तो वेस्ट ही हो गए ना हमारे, तो ऐसा ना हो उससे अच्छा बीमारी ना पड़े, ठीक है। हमेशा स्टे पॉजिटिव, ठीक है, मैनेज स्ट्रेस, राइट। आप कभी-कभी उस फेज़ में आते हैं जब स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होता है, बट उसको मैनेज कीजिए, ठीक है, क्योंकि आप नहीं, आप नहीं क्वालिफाई करोगे तो कौन क्वालिफाई करेगा, ठीक है, राइट। तो रिलैक्सेशन टेक्निक्स का इस्तेमाल कीजिए, focus on consistency, improving your understanding को बढ़ाइए। और एक और पॉइंट यहाँ पर मैं कहूँगा कि इंश्योर हेल्दी स्लीप, राइट। और कम से कम छः से सात घंटे की नींद तो आप ज़रूर लीजिए, छः घंटे तो मिनिमम नींद लेना ही चाहिए आपके माइंड को, ठीक है, आपके माइंड के रिलैक्सेशन के लिए बहुत अच्छा होता है, ठीक है। ईट न्यूट्रिशियस फूड, ये नहीं जंक फूड खा रहे हैं उनसे तो खतरा भी है, बहुत सारी बीमारियां आ जाती है, ठीक है, उससे बेहतर है कि न्यूट्रिशियस फूड खाइए, ठीक है, है ना। और ब्रेक ज़रूर दीजिए अपने पढ़ाई के बीच बीच में ब्रेक लीजिए। इसलिए तो मैंने आपको तीन घंटे पढ़ने के बाद एक ब्रेक दे दिया, उस तीन घंटे के पहले ब्रेक दिया था, ठीक है। तो इस तरीके से ब्रेक ज़रूर लीजिए, ज़रूरी है, ठीक है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट थे। और आप रिकॉर्डेड कोर्स में इनरोल होना चाहते हैं, CUET PG का recorded course at just rupees three triple nine में अवेलेबल है, आप इनरोल हो सकते हो गाइस, अभी भी आपके पास टाइम है, ठीक है। CUET PG zoology, botany, microbiology, biochemistry, इन सभी कोर्स, लाइफ साइंस, इन सभी कोर्सेज में इनरोल हो सकते हो। हर एक कोर्स की प्राइस थ्री ट्रिपल नाइन है, ठीक है, एक नॉमिनल कॉस्ट है, ध्यान रखिएगा, ठीक है एवरीवन। और उसके लिए आपको कहाँ इनरोल करना पड़ेगा, हमारी website W W W dot I F S online dot com, उसको विजिट कीजिए गाइज, ठीक है। और हमारे उस कोर्स के अंदर क्या-क्या फीचर्स हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। हम आपको रिकॉर्डेड क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं, इंडिया के टॉप एजुकेटर उसको पढ़ाते हैं, उसके अंदर entire syllabus coverage, complete syllabus हमने कवर किया है।
Study planner, best study planner, CUET PG के वेबसाइट पर एक साइड अपना टाइम टेबल खोलना, ठीक है, और एक साइड CUET PG का ऑफिशियल, ठीक है, सिलेबस खोलिएगा और फिर मैच कीजिए क्या हमने सारे टॉपिक कवर करवाए या नहीं करवाए। देखो डेफिनेटली करवाए, लिख कर दे रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। Teacher handout of each video, हर एक वीडियो का टीचर हैंडआउट हम आपको प्रोवाइड करते हैं। वीकली लाइव इंटरेक्शन, हर एक वीक में कुछ आपको डाउट आते हैं तो उसका वीकली लाइव इंटरेक्शन होता है। टेस्ट सीरीज हम आपको प्रोवाइड करते हैं, इसी के साथ unit test plus mock test हम आपको प्रोवाइड करते हैं। डीपीपी याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डेली प्रैक्टिस पेपर, जो क्वेश्चन, जो लेक्चर अभी आप देख रहे हो उस लेक्चर से रिलेटेड क्वेश्चंस हम आपको वहीं पर साइड में आपको देखने को मिलेंगे डीपीपी के अंदर, आप वहाँ से देख सकते हो, ठीक है, और उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। एक्स्ट्रा फाइव फ्री मॉक टेस्ट भी हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। हम आपको टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कर रहे हैं with detailed rank analysis, PYQ in mock test format and topic wise PYQ, हम दोनों ही फॉर्मेट में, हम बेसिकली पीवाईक्यू को तीन फॉर्मेट में, एक डाउनलोडेबल फॉर्म में, दूसरा टेस्ट के फॉर्मेट में, मॉक टेस्ट के फॉर्मेट में, और थर्ड टॉपिक वाइज के फॉर्मेट में हम आपको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। काउंसलिंग सेशंस की बात करें तो काउंसलिंग सेशंस हम आपको लगवाते हैं जिसमें हम डाउट भी क्लियर करते हैं, अकेडमिक नॉन अकेडमिक बातें दोनों ही करेंगे। स्ट्रेटजीज बाय एक्सपर्ट, ठीक है, एक्सपर्ट्स के द्वारा स्ट्रेटजीज यहाँ पर लाई गई है। टॉपिक वाइज प्रैक्टिस क्वेश्चन, जैसे कि मैंने बोला हमारे पास वेबसाइट पर कई सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन हैं, आप वहाँ से देख सकते हो, ठीक है एवरीवन। और बाकी सारी चीज़ों के लिए जैसे कि एग्जाम का पैटर्न, सिलेबस, ये क्या है, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए मिनिमम जिन चीज़ों की रिक्वायरमेंट हो रखती है वो रिक्वायरमेंट ये रही, ठीक है। और आप उसको सिंपल सा कहाँ से देख सकते हो, CUET PG के ऐप या वेबसाइट से देख सकते हो, राइट। तो एग्जाम पैटर्न हुआ, एग्जाम कट ऑफ हुआ, प्रैक्टिस क्वेश्चंस हुए, पेपर एनालिसिस हुए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हुए, ये सब आपको कहाँ से मिलेंगे, इस वेबसाइट से, W W W dot IFAS online dot com से, ठीक है। We are result oriented institute, आपको रिजल्ट आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा, आप और भी ज़्यादा बच्चों के साथ रिजल्ट देख सकते हो, ठीक है everyone. So thank you everyone, bye bye, take care and happy learning. यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा हो तो please do subscribe our YouTube channel, और वीडियो पसंद आया तो डेफिनेटली लाइक ज़रूर कीजिएगा। Bye bye everyone, take care.